तो start करते हैं, parallel LCR circuit, series LCR हमने किया हुआ है, parallel LCR में हमने क्या करना है, यह आपके पास R, यह L और यह C, और यह voltage है, parallel में V सेम रहता है, जैसे series में I सेम रहता था, I is equal to I not sin omega T, फिर में LCR का वो diagram बनाते थे, voltage आगे, voltage पीछे, voltage same, इसके अंदर क्या है, इसके अंदर, voltage same है, V is equal V not sin omega T, current के साथ बनाएंगे equation, जैसे इसमे current और voltage same phase में, inductor में voltage आ गया है, current पीछे है, और capacitor में current आ गया है, voltage पीछे है, तो हम क्या करेंगे, जो total current है I, वो IR, IL और IC, और voltage तो same है, तो IR में क्या put करेंगे, I not sin omega T, I not की जिगा V not by R, और inductor में क्या put करेंगे, V not by XL, यह निए minus pi by 2, क्यों, क्योंकि voltage V is equal to V not sin omega T, inductor के अंदर जो current है, वो पीछे होता है, तो इसके minus pi by 2, और capacitor में current आगे होता है, तो V not by Xe, और यहाँ पर कितना, plus pi by 2, इसे simplify करेंगे, तो यह minus cos omega T, इसे simplify करेंगे, plus cos omega T, इसे common लेंगे, cos omega T, तो यह term आएगी, आपने यह theory करनी नहीं, है, तो आप यह ना stress नहीं किया, मेरे को याद करना है, कुछ नहीं करना, आपने इसमें सिर्फ दो ही चीज़ें करनी है, एक impedance का formula, और दूसरा tan phi का formula, बस, जैसे LCR में करते हैं, series में, तो आपसे theory कोई पूछ नहीं रहा, पर मैं आपको इसके लिए करवा रहा हूं, ताकि proof बता सकूँ कि कहां से आया, तो इसके अंदर थोड़ा mathematical step आगे, ये जो भी term है V0 by R, इसको imagine कर लेते हैं I0 sin phi, और इसको imagine कर लेते हैं I0 cos phi, तो जब मैं यहाँ पर इसकी जगा I0 sin phi, इसकी जगा I0 cos phi, I0 common, तो maths में sin A, sin B, cos A, cos B, sin of cos of A minus B, तो यहाँ से ही कुछ नहीं कर ले, जब आप divide करेंगे, तो sin upon cos क्या देगा आपको tan phi, तो आप please box में यह formula पहले याद करें, कि LCR जब parallel में होगा, तो tan phi का यह formula आपने याद करना है, तो tan phi is equal to, यहाँ पर लिखे 1 by x c, c omega क्या होता है 1 by x c, और L omega क्या होगा, L omega की जगा क्या लिखेंगे, यहाँ पर 1 by x x L, ठीक, 1 by x L, divided by 1 by R, तो यह दोनों formula याद करें, तो tan phi का formula series में था, x L minus x c by R, और parallel में क्या है, 1 by x c, 1 by x L upon 1 by R, numerical जब आएगा, objective आएगा, topic पे लिख ले, not for NCRT, school में कहीं नहीं आएगा, objective में सीधा tan phi आएगा, यह formula याद करें, proof not required, सम्ज़ में आ रहा है यहाँ तक, ठीक, proof की दुरत नहीं है, tan phi याद हो गया, अब आपको इस circuit की क्या निकालनी है, impedance में निकालनी है, तो आपने क्या करना है इसमें, equation number 1 and 2 को squaring and adding कर दें, जब आप squaring and adding करेंगे, simplify करेंगे, और simplify करेंगे, और simplify करेंगे, करना आपने कुछ नहीं है, तो finally, आप please impedance का यह formula य z square, is equal to 1 by r square, और यह क्या है, 1 by xc, 1 by x, l का whole square, इस formula को प्लीज याद करें, तो impedance का कभी भी question आएगा, parallel में, तो यह formula आप लगाएंगे, ठीक है, proof की जुरत नहीं है, मैंने idea दे दी, आपको squaring and adding, पर proof चाहिए नहीं होता, आपको सीधा numerical ही try करना है, numerical आएगा objective में, ठीक है, तो आज की बाद अगर parallel circuit आगया, LCR parallel में, तो आप 10, 5 में क्या use करेंगे, पहले वाला formula और 1 by z में यह formula, clear हो गया, कल को अगर LCR parallel में और C गायब है, C ही नहीं, तो कोई बात नहीं, हटा देंगे इससे, L नहीं है, तो हटा देंगे, R नहीं है, तो यह हटा देंग पहला point हो गया, clear